छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले के पंडित रविशंकर जलाशय यानी गंगरेल बांध में प्रदेश के सबसे बड़े जल महोत्सव का शुभारंभ हो गया है। गंगरेल बांध के तट पर स्थित बरदिहा लेक रिजॉर्ट में शनिवार की सुबह जल जगार महोत्सव की शुरुआत की गई। इस दौरान धमतरी कलेक्टर नम्रता गांधी मौजूद रहीं। वहीं जल महोत्सव में शामिल होने के लिए यहां प्रदेश के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी पहुंचे। इस मौके पर मुख्यमंत्री साय ने जिले वासियों को सतासी करोड़ पच्चीस लाख सतहत्तर हजार रुपए के कुल उनचास विकास कार्यों की सौगात दी। इनमें पैंसठ करोड़ चौरासी लाख इक्यानवे हजार रुपए के तैंतीस कार्यों का लोकार्पण और इक्कीस करोड़ चालीस लाख छियासी हजार रुपए के सोलह कार्यों का शिलान्यास मुख्यमंत्री ने किया। बता दें कि जल के महत्व को समझाने के लिए यहां कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है। आजीविका महाविद्यालय धमतरी के टूरिस्ट गार्ड सदस्य माधव सिंह ने वाटर बैलेंसिंग स्पोर्ट्स में भाग लेकर जल ओलंपिक की शुरुआत की। उन्होंने गंगरेल बांध के पानी में बनाए गए बैलेंसिंग स्ट्रक्चर पर लहरों के बीच चलकर दोनों हाथों से समन्वय बनाने की भी कोशिश की। इसके बाद थ्रो रो इवेंट में नरहरा जलप्रपात जल प्रबंधन समिति की टूरिस्ट गाइड महिलाओं ने भाग लिया। समिति की तीन सदस्य सजवन, गणेश्वरी और टिकेश्वरी ने उत्साह के साथ पानी में रस्सा भी फेंका। जल संरक्षण की दिशा में काम कर रही समिति के सदस्यों ने इन प्रतियोगिताओं में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। कार्यक्रम स्थल को जल जागरूकता के स्लोगन, कविता वाले बैनर पोस्टर से सजाया गया है। प्रतियोगिता के आयोजन से गंगरेल बांध का तट आकर्षक और मनोरम हो गया है। विशाल जल संग्रह में कई तरह के jet ski, banana ride board, kayaking, नाव वगैरह की व्यवस्था की गई है, जिसमें प्रतिभागी उत्साह के साथ भाग ले रहे हैं। धमतरी के गंगरेल बांध में जल जगार महोत्सव पाँच और छह अक्टूबर को आयोजित किया गया है। इस कार्यक्रम में जल से संबंधित kayaking, swimming, banana ride, free style swimming, flag run, throw row, river crossing जैसी प्रतियोगिताएं आयोजित की गई हैं। इन प्रतियोगिताओं का आनंद दर्शक पूरे परिवार के साथ उठा रहे हैं। जल जगार महोत्सव के लिए गंगरेल बांध में लाइफ जैकेट और मेडिकल किट समेत सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। Bureau report, NPG news.